Hello students, welcome to ATP Star, the super learning platform. तो गाइस आज के सेशन के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं how to maintain consistency in studies. तो चलिए हम अपना सेशन शुरू करते हैं। अगर उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है, अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and do not forget to press the bell icon, तभी तो आपको सारी की सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेगी। तो देखिए, जो neet का एग्जाम है it's a long process. मतलब ऐसा नहीं है कि आज आप प्रिपरेशन करना शुरू करोगे तो ये 2 या 3 महीने में आपका एग्जाम हो जाएगा। मतलब ये मान के चलो कि अभी अक्टूबर चल रहा है तो मतलब मई तक आपका एग्जाम जाएगा, मतलब मई के आसपास ही आपका एग्जाम होना है। तो it's a long process. तो उस प्रोसेस के दौरान कैसे कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है आज हम वो डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो, उससे पहले आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। अनाउंसमेंट ये है कि अगर आप हमसे ऑफलाइन पढ़ना चाहते हो तो EKALAVYA batch Phase 2 start हो चुका है 14 अक्टूबर से। अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी हो तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कभी भी कॉल कर सकते हैं, आपकी सारी की सारी क्वेरीज को रिजोल्व किया जाएगा और इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए, तो एक वर्ड आपने सुना होगा, प्रोक्रेस्टिनेशन। ठीक है, तो प्रोक्रेस्टिनेशन का मतलब ये है कि मतलब चीजों को डिले करते रहना। मतलब आपने ये सोचा है कि प्रिपरेशन अगर आप कल से शुरू करोगे तो आप सोचोगे यार अब तो संडे है, चलो ठीक है, जैसे कल संडे है, आज आपने प्लान बनाया पूरा, चलो अपनी प्रिपरेशन करना शुरू करोगे, तो आप सोच रहे होगे नहीं नहीं संडे को नहीं, आप मंडे से प्रिपरेशन करना शुरू करोगे। मतलब वो चीजें बार बार डिले करना, वही कहलाता है आपका प्रोक्रेस्टिनेशन। और ये सब ह्यूमन बींग्स की मतलब नेचर होती है, मतलब चीज़ों को डिले करना ये सब ह्यूमन लोगों की टेंडेंसी रहती है, लेकिन हमें इससे बचना है। ठीक है, इससे हमें बचना है कि आपको प्रोक्रेस्टिनेशन से आपको बचना है, प्रोक्रेस्टिनेशन आपने नहीं करना है, चीज़ों को डिले नहीं करना है। जैसे आपने पढ़ना ही शुरू की और 9:05 हो गए, ठीक है, तो आप सोचोगे अब तो 9:05 हो गए, चलो 9:30 से पढ़ना शुरू करूंगा, तो मतलब चीज़ें डिले हो रही है। ठीक है, तो ऐसे चीज़ों को डिले नहीं करना है। सेकंड मैं बात करूं डिसिप्लिन्ड स्टडीज की, मतलब जो स्टडीज है आपकी डिसिप्लिन्ड स्टडीज होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप कोई भी चैप्टर कभी भी पढ़ रहे हो, मतलब जैसे आज आपने फिजिक्स पढ़ी है, ठीक है, आप पूरा दिन फिजिक्स के क्वेश्चंस लगाते रहे और फिर फिजिक्स आपने टच ही नहीं करी, फिर अब अगले 2 दिन तक आप पूरा का पूरा बायो पढ़ते रहे हो, फिर आपने ना तो फिजिक्स पढ़ी ना बायो पढ़ी, फिर आप सिर्फ केमिस्ट्री पढ़ रहे हो। मतलब आपकी जो स्टडीज है वो डिसिप्लिन होनी चाहिए। ठीक है, और आपको हमेशा क्वालिटी स्टडीज के ऊपर ही ध्यान देना है, मतलब क्वांटिटी नहीं देखनी कि आपने तो आज 10 घंटे पढ़ दिए, नहीं, आपने क्या करना है, सिर्फ क्वालिटी स्टडीज के ऊपर ध्यान देना है कि आपका आउटपुट कितना आ रहा है उससे। अगर आपने 1 घंटा पढ़ाई की है तो आपने क्या सिर्फ 4 क्वेश्चन सोल्व करे या फिर आपने 40 क्वेश्चन सोल्व करे, तो मतलब आपने हमेशा आउटपुट देखना है और आउटपुट अपने आप बढ़ जाएगा अगर आपका फोकस, आपका कंसंट्रेशन और आप एनफ करेज है आपके पास अपने ड्रीम्स को लेके कि हाँ मेरे को ये पूरा करना है, चाहे मैं आज का मेरा ये टारगेट है, चाहे मेरे को कितना भी लेट हो जाए आज मेरे को ये पूरा करना है, ठीक है। तो आपको डिसिप्लिन स्टडीज भी आपने रखनी है और कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है कि मैं तो 570 टच कर गया हूँ तो नेक्स्ट में तो 600 प्लस ही तो लेके आने, मैं आराम से 2-3 महीने में पढ़ के ले आऊँगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। जिन बच्चों के मार्क्स 550 की रेंज में है उनको भी ये मान के चलो स्टार्टिंग से ही प्रिपरेशन करनी है अपनी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है अवॉइड सोशल मीडिया। देखो अभी आपका जो टाइम है वो बहुत ही प्रेशियस है, मतलब जितनी भी सोशल मीडियाज है जैसे व्हाट्सएप हो गया या फिर आप फेसबुक, इंस्टा, मतलब इन सबसे परे रहिए। मतलब अगर आपके पास है कोई ऐसी सोशल मीडिया की जो आपके लिए काम की है, मतलब आपको पता चलता है कि मेरी क्लासेस के बारे में या फिर और कुछ नोट्स भेजने के लिए, ऐसा नहीं कि सारे के सारे सोशल मीडिया ख़राब है, मतलब कुछ ऐसा भी है जैसे व्हाट्सएप है, कभी किसी ने नोट्स भेज दिया है, आपको क्लासेस का पता चल जाता है, मतलब टेलीग्राम भी आप उसी वे में यूज़ कर सकते हो, लेकिन जैसे इंस्टा, फेसबुक आप अपने इंजॉयमेंट के लिए इन चीज़ों का यूज़ कर रहे हो तो वो गलत है, ठीक है। तो मतलब सोशल मीडिया से जितनी भी आप दूरी बना सको बना लो, वही बेहतर है, क्योंकि वहां पर टाइम का पता नहीं चलता। अगर आपने एक बार यूज करना शुरू किया और टाइम कैसे पता चल जाएगा आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं होगा। नेक्स्ट है plan your day in advance, मतलब जो चीज़ आपको कल करनी है आप उसकी रात में ही प्लानिंग करके चलो, ठीक है, कि आज मेरा जो कल का जो चैप्टर है वो मेरा मैकेनिक्स है, मैकेनिक्स मेरे को पढ़ना है, ठीक है, उसमें मेरे को ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज करना है, मेरे को बॉटनी के अंदर ये वाला चैप्टर करना है, लिविंग वर्ल्ड, तो मतलब अपना जो पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो एडवांस के अंदर ही प्लान कर लो कि रात को सोने से पहले कि आपने मेरा सारा का सारा जो रूटीन है वो कल का मैंने ऑलरेडी सेट कर लिया है। तो आपको ये रहेगा कि ठीक है कल उठना है आपको जल्दी सुबह, तो इसका मतलब 2 घंटे आपने पढ़ लिया तो आपका आधा काम हो गया, मतलब अपना पूरा का पूरा जो टाइट स्केड्यूल है जो आप बनाने वाले हो वो थोड़ा सा रिलैक्स रहेगा अगर आपको एक दिन पहले उन चीज़ों के बारे में पता होगा, ठीक है। मतलब plan your day in advance. और जैसे भी आपने पढ़ाई की, जैसे आपने 1 घंटा पढ़ाई की तो 10 मिनट का आप ब्रेक ले सकते हो, ठीक है। 10 मिनट के ब्रेक में आप पानी पी सकते हो, थोड़ा सा वॉक कर सकते हो, अपने पेरेंट्स से बात कर सकते हो, फ्रेंड से बात कर सकते हो, लेकिन उसमें आपको कोई भी गेम वगैरह, मोबाइल वगैरह कुछ यूज़ नहीं करना है कि गेम खेल रहे हो उससे, मतलब आप नॉर्मल अपने फ्रेंड से बात कर सकते हो। अगर आप हॉस्टल में रहते हो तो आप उनसे कुछ भी प्लानिंग के बारे में पूछ सकते हो, थोड़ा सा वॉक कर सकते हो, ठीक है। तो 10 मिनट का आप ब्रेक ले सकते हो, उससे क्या रहेगा कि आपको जो ब्रेन है उसको थोड़ा सा रिलैक्स मिल जाएगा और आप ज़्यादा बोरिंग फील नहीं करोगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है ready to sacrifice all your pleasures of life. देखो एक साल है, आपको जितने भी लाइफ के अंदर जो आपसे जो जिसकी वजह से आपको अच्छा लगता है, जैसे खेलने से या फिर घूमने से, ट्रिप मारने, सबको घूमना बहुत पसंद होता है, ठीक है। तो मतलब पढ़ाई का लोगों में कम ही मतलब वो रहता है कि हाँ मेरे को पढ़ना है, मेरे को ये करना है, मेरे को वो करना है। देखो ड्रॉप तो बहुत सारे बच्चे लेते हैं, क्योंकि 16 लाख बच्चे देते हैं तो बहुत सारे बच्चों ने ड्रॉप लिया होगा। लेकिन क्या होता है कि कुछ ही बच्चे डिटरमिन्ड रहते हैं, कुछ ही बच्चे ऐसे होते हैं जो लास्ट तक मतलब नहीं रुकते और लास्ट तक फाइट करते रहते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या आप में उतना करेज है, आपने ड्रॉप ले लिया, क्या आप में उतना करेज है कि आप लास्ट तक फाइट करोगे? क्योंकि देखो एक महीना सब में जोश रहता है, ठीक है, हाँ अक्टूबर है, अक्टूबर में बैच शुरू हुआ है तो अक्टूबर नवंबर में फुल जोश में पढ़ूंगा। जैसे दिसंबर आया, जनवरी आया, आपकी हवा ढीली हो जाएगी, ठीक है। मतलब फिर उसके बाद आपको लगता है कि यार मैं अभी क्या करने वाला हूँ, चलो ठीक है अब तो 2-3 महीने के बाद एग्जाम भी आ जाएगा, अब मेरे से नहीं हो पाएगा। मतलब स्टार्टिंग से ही आपको बहुत अच्छी से चीज़ें प्रिपेयर करके चलनी है, ठीक है। Ready to sacrifice all your pleasure of life, daily work, मतलब आपने डेली वर्क बनाना है, अपना डेली स्केड्यूल बनाना है, एडवांस के अंदर डेली बनाना है, और वीकली चेकअप के लिए रखना है कि क्या आपने कोई चीज़ ऐसी छोड़ी जो आपने पूरा का पूरा वीक के अंदर प्लान की थी। तो अगर आपकी चीज़ें कोई मिस हो जाती है तो वो आपका अपना जो वीकेंड है आप उसके ऊपर क्या कर सकते हो, पूरी कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है 1 our physical exercise. ऐसा नहीं है कि आप जो फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हो वो बहुत ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज है, नहीं, आपको बस नॉर्मल वॉक कर सकते हो, आप थोड़ी सी हल्की फुल्की रनिंग कर सकते हो, योगा कर सकते हो। अगर आप 1 घंटा अपने लिए निकालोगे तो आप फ्रेश फील करोगे और आपको भी मजा आएगा चीज़ों को पढ़ने में, ठीक है। नेक्स्ट है स्टडी टेबल आपकी क्लीन होनी चाहिए, ठीक है। जहां पर भी आप बैठ के पढ़ते हो, मतलब स्टडी टेबल पे ही आपको बैठ के पढ़ना चाहिए, वो क्लीन होनी चाहिए। और उसके ऊपर ना मतलब अपने एम्स चिपका दो, ठीक है। मतलब उसमें एम्स दिल्ली लगा दो, जो भी आपका फेवरेट मेडिकल कॉलेज है उसके आप फोटोज़ के ऊपर लगा दो। जब भी आप पढ़ने लगोगे तो आप इधर उधर की बातें नहीं सोचोगे, सिर्फ आपका जो फोकस है वो ये रहेगा कि मेरे को ये मेडिकल कॉलेज लेना है, मतलब उसमें खो नहीं जाना है कि अच्छा मैं तो 2-3 साल बाद में सर्जरी कर रहा हूँ, मतलब ख्यालों में नहीं खो जाना है, ठीक है। मतलब आपने लगा दिया, मतलब जब भी आप डिस्ट्रैक्ट हो तो वो आपके सामने हो कि नहीं मेरे को सामने है और मैं डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहा हूँ, और ठीक है। मतलब सोचना अच्छा है, मतलब आप उसको उसके बारे में सोचोगे तभी तो आपको मोटिवेशन मिलेगी, लेकिन पढ़ते पढ़ते उसके बारे में मत खो जाना कि मैं तो कॉलेज में ये करूँगा, मैं कॉलेज में वो करूँगा, ठीक है। तो मतलब रखो चिपका के जो भी आपका एम है, कुछ कुछ अच्छी अच्छी लाइन्स लिखो, स्टडी टेबल को साफ रखो, उससे क्या रहता है कि जो एनवायरनमेंट है उससे आपको पॉजिटिव वाइब्स आएंगी, ठीक है। नेक्स्ट है no comparison with the others, मतलब आपको कभी भी दूसरों से कंपैरिजन नहीं करना है, ठीक है। कोई कंपैरिजन नहीं है दूसरों का कि दूसरा क्या कर रहा है, कितने घंटे पढ़ रहा है। आपका जो कंपटीशन है आपके साथ होना चाहिए। आपको हमेशा ये लगना चाहिए कि मैंने आज इतनी चीज़ करी है, क्या मैं कल उससे बेटर कर सकता हूँ। अगर आप 6 घंटे पढ़ना चाहते हो तो आपने 6 घंटे पढ़े हैं तो क्या मैं 7 घंटे पढ़ सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं बताऊँ तो आपको 1.5 और 1.5 यानी कि 1.5 घंटा आप बॉटनी जूलॉजी पढ़ सकते हो, ठीक है। 2 घंटे आप फिजिक्स 2 घंटे आप केमिस्ट्री पढ़ सकते हो, ठीक है। अगर आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री में या फिर बॉटनी ज़ूलॉजी में कोई सब्जेक्ट ज़्यादा है तो आप यहाँ पर एक्सटेंड कर सकते हो, ठीक है। तो वो आपको देखना है कि आपका सब्जेक्ट कौन सा वीक है, कहाँ पर आपको ज़्यादा एफर्ट्स मारने हैं, क्योंकि आपने अभी neet दिया होगा, बहुत सारे मैक्सिमम बच्चों ने neet दिया होगा, उनको पता रहता है कि मेरा कौन सा सब्जेक्ट वीक है, कहाँ पर मेरे मार्क्स नहीं आए। तो उसी के बेसिस के ऊपर आपने अपना जो स्केड्यूल है वो बनाना है, और इतना टाइट स्केड्यूल नहीं बनाना है कि मैं 6 से 7 में खाना खाऊंगा, मैं 7 से 8 में घूमने जाऊंगा, 8 से 9 में फिर ये पढ़ूंगा, नहीं। मतलब अपना जो स्केड्यूल है वो बहुत ही लाइट होना चाहिए आपका। एक आपको हमारे चैनल के ऊपर ATP star NEET के ऊपर एक टाइम टेबल करके भी बहुत रिलैक्सिंग टाइम टेबल है, आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। तो मतलब बहुत आराम से आपको ये चीज़ें सारी की सारी फॉलो करनी है, ठीक है। मतलब आराम से हो जानी है, मतलब ऐसा नहीं कि 6 से 7 आपने खाना खाना है, स्केड्यूल में लिखा है तो आप 6 से 7 खाना ही खाओगे, इतना टाइट स्केड्यूल आपने नहीं बनाना, बना वो जो आप फॉलो कर सको, अदरवाइज आप हर दिन एक नया टाइम टेबल बनाओगे और कोई भी फॉलो नहीं होने वाला, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, देखो जो neet है ना, just a matter of hard work, मतलब आपको हार्ड वर्क ही करना है एंड will to sacrifice, मतलब वो डिपेंड करता है आपके पास कितनी will power है चीज़ों को सेक्रीफाइस करने की, चीज़ों को जितने भी जो प्लेजर्स हैं आपकी लाइफ में उनको चीज़ों को सेक्रीफाइस करने की, फेसबुक, इंस्टा, दोस्तों के साथ गपशप, ट्रिप्स, ये सारी की सारी चीज़ें आपके पास इनफ will power है इन चीज़ों को सेक्रीफाइस करने की, या फिर आप इतना हार्ड वर्क कर रहे हो। देखो दोनों ही चीज़ है, मतलब सेक्रीफाइस भी मांगता है और आपका हार्ड वर्क भी मानता है, बाकी सारी की सारी चीज़ें हम संभाल लेंगे। आपको सिर्फ अपना हार्ड वर्क करना है, कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस में बिल्कुल नहीं रहना है, प्रिपरेशन अच्छे से करना है क्योंकि टाइम अब नहीं है, ठीक है। जैसे अभी दिवाली आ जाएगी, दिवाली के बाद सारे के सारे फेस्टिवल सीजन है, उसके बाद टाइम बिल्कुल भी आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है, कैसे चला गया। तो जो भी चीज़ें आपने गलतियाँ पिछले साल की हैं आपको वो अब की बार नहीं दोहरानी है। तो अपनी कंसिस्टेंसी आपके हाथ में है, कैसे आप उसको मेंटेन करके चल रहे हो। टाइम टेबल बनाओ, एक दिन सोने से पहले अगले दिन का टाइम टेबल एडवांस में बना के रखो। अगर आपको लगता है कि पूरा दिन कोचिंग से आने के बाद मैं इतने घंटे नहीं पढ़ सकता, तो 2 घंटे पहले आप उठ के पढ़ सकते हो कुछ चैप्टर्स, तो आपका जो टाइम टेबल है वो थोड़ा सा रिलैक्सिंग हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.